साल 1977 देश में इमरजेंसी का दौर चल रहा था। मौनी अमावस्या का दिन था। उस समय उत्तर प्रदेश का एक दिग्गज नेता जो प्रयागराज के संगम पर हर साल इस दिन स्नान करने जाया करता था, अपने परिवार के साथ स्नान करने के लिए जा रहा था। तभी अचानक खबर आती है कि देश में चुनाव का ऐलान हो गया है। उस समय वो नेता अपनी पार्टी से अलग होकर के नई पार्टी बनाने का खाका खींचने में लगा हुआ था। अचानक हुए चुनाव के इस ऐलान के बाद नेता सीधे दिल्ली पहुंचा और दिल्ली पहुंचने के बाद उसने अपने नई पार्टी के काम को धरातल पर उतारने की शुरुआत कर दी। Congress Party को तगड़ा झटका देते हुए पार्टी के आधार स्तंभ कहे जाने वाले, पार्टी का पिलर कहे जाने वाले पूर्व रक्षा मंत्री जगजीवन राम को तोड़कर अपने साथ मिला लिया। इंदिरा को सीधी चुनौती देते हुए नई पार्टी बनी, नाम था कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी। उस चुनाव में पार्टी को 28 सीटें हासिल हुई। वर्तमान जो इस समय उत्तराखंड है उस क्षेत्र में उस पार्टी को 4 सीटें हासिल हुई थी। बाद में इस पार्टी का जनता दल में विलय हुआ। ये दिग्गज नेता थे Hemvati Nandan Bahuguna. नमस्कार, उत्तर प्रदेश की सियासत पर अपना प्रभाव रखने वाले सियासी किस्सों की हमारी सीरीज राजनीति में इस अंक में बात होगी इसी राजनैतिक परिवार की, बात होगी Hemvati Nandan Bahuguna के जीवन की, बात होगी उस कसम की जिसमें Hemvati Nandan Bahuguna ने Congress Party को मिटाने के लिए जो कसम खाई थी। साथ ही बात होगी आज के सिनेरियो में जो उनकी राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ाते हुए Rita bahuguna joshi की, और बात होगी अगली पीढ़ी जो लॉन्चिंग के लिए तैयार है उस Mayank Joshi की। शुरुआत से शुरू करते हैं। 25 अप्रैल 1919, ये दिन जो आज वर्तमान समय में उत्तराखंड है, वहां के पौड़ी गढ़वाल में Budhani नाम का एक गांव है, उस गांव में इनका जन्म हुआ। गढ़वाली ब्राह्मण परिवार से Hemvati Nandan Bahuguna संबंध रखते हैं। पढ़ाई के दौरान जिस वक्त ये पढ़ाई कर रहे थे विवेकानंद कॉलेज में, उसी समय विवेकानंद जो डीएवी कॉलेज था उसमें पढ़ाई के दौरान ही इनकी मुलाकात लाल बहादुर शास्त्री से हो गई। जाहिर सी बात है कि लाल बहादुर शास्त्री के बाद, लाल बहादुर शास्त्री से मिलने के बाद इनका जो इंटरेस्ट था वो राजनीति में जाग गया और उसी समय से ये छात्र राजनीति में सक्रिय हो गए। छात्र राजनीति में सक्रिय रहते हुए साल 1942 में ये आज़ादी की लड़ाई में इन्होंने हिस्सेदारी की, वो समय ही ऐसा था। फिर 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ तो उसमें इन्होंने खूब सक्रिय रूप से भाग लिया, उसमें ये खासे लोकप्रिय हुए। इनके लोकप्रियता का आलम इस बात से मापा जा सकता है कि अंग्रेजी हुकूमत ने इनके जिंदा या मुर्दा गिरफ्तार किए जाने पर 5000 रुपए का इनाम घोषित कर दिया। उस समय दिल्ली के 1943 में दिल्ली के Jama Masjid इलाके में ये गिरफ्तार हो गए, फिर ये जेल चले गए। इसके बाद 1945 तक ये जेल में रहे। 1945 में इनकी जेल से रिहाई हुई। रिहाई के तुरंत बाद ये फिर से स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय हो गए।
जल्द ही भारत आज़ाद हो गया। साल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिल गई। आज़ादी के बाद Bahuguna उत्तर प्रदेश की राजनीति में पूर्ण रूप से सक्रिय हो गए। साल उन्नीस सौ बावन में जब चुनाव का दौर शुरू हुआ तो वो लगातार कांग्रेस कमेटी के सदस्य रहे। फिर उन्नीस सौ अंठावन में पहली बार Hemvati Nandan Bahuguna को आ, सरकार में हिस्सेदारी मिली। उन्नीस सौ अंठावन में उनको श्रम और उद्योग मंत्रालय का उप मंत्री बनाया गया। इसके बाद उन्नीस से उन्नीस सौ उनहत्तर तक वो UP कांग्रेस के महासचिव रहे। उनहत्तर का जो साल था, ये वो साल था कि जब कांग्रेस में पहली बार बवाल हुआ Indira gandhi को लेकर के और विवाद उत्पन्न हुआ, जिसमें कांग्रेस दो फाड़ में बट गई थी, दो अलग अलग धड़े वहां से जन्म ले गए थे, जिसमें से त्रिभुवन नारायण सिंह और तमाम कई बड़े नेता Indira gandhi का साथ छोड़ करके अलग हो गए थे। हालांकि Hemvati Nandan Bahuguna पंडित कमलापति त्रिपाठी के साथ इंदिरा के गुट में ही बने रहे, वो वहां से अलग नहीं हुए। उसके बाद फिर चुनाव हुआ, गोरखपुर से त्रिभुवन नारायण सिंह बतौर मुख्यमंत्री चुनाव लड़े, पर वो उस चुनाव में हार गए, जिसके बाद त्रिभुवन नारायण सिंह को अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ी और पंडित कमलापति त्रिपाठी को उनकी जगह पर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया। हालांकि ज्यादा समय नहीं बीता, कुछ ही समय के बाद पीएसी का जो विद्रोह हुआ उसको लेकर के और साथ ही साथ कमलापति त्रिपाठी पर भ्रष्टाचार के भी कुछ आरोप लग गए, जिसको लेकर के कमलापति त्रिपाठी को भी अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ गई। उस समय तक Hemvati Nandan Bahuguna इंदिरा के करीबी थे। 1971 के चुनाव में वो प्रयागराज की लोकसभा सीट से चुनाव जीत करके सांसद हो चुके थे। फिर Hemvati Nandan Bahuguna को 1971 में चुनाव जीतने के बाद ये उम्मीद थी कि इंदिरा का करीबी होने के नाते उनको सरकार में जगह मिलेगी, महत्वपूर्ण विभाग मिलेगा, पर ऐसा हो नहीं पाया। उनको इंदिरा ने उस समय संचार मंत्रालय में राज्य मंत्री बना दिया। Bahuguna इससे नाराज हो गए और इतने नाराज हुए कि वो पंद्रह दिनों तक उन्होंने मंत्री पद ज्वाइन ही नहीं किया, जिससे खींच करके Indira gandhi ने बाद में उनको स्वतंत्र प्रभार दे दिया। उसके बाद Bahuguna ने ज्वाइन की। इसका जो मुख्य कारण माना जाता है वो ये माना जाता है कि ये जगजीवन राम कैंप के थे, इस वजह से इंदिरा ने इनको बड़ी जगह, बड़ा ओहदा या बड़े मंत्रालय में कैबिनेट मंत्री इनको नहीं बनाया। बहरहाल इसके बाद जब 1974 तक वो मंत्री थे, 1974 में UP में कमलापति त्रिपाठी को हटाने की बात हुई, तब ये हुआ कि फिर कमलापति त्रिपाठी को हटाने के बाद किसे मुख्यमंत्री बनाया जाए। ऐसे में उस समय तक Indira gandhi और संजय गांधी की महत्वाकांक्षाएं बढ़ चुकी थी। संजय गांधी खूब सक्रिय हो चुके थे। संजय गांधी पूरी सरकार को चलाने का काम करते थे। Indira gandhi केवल देखने के लिए और सुनने के लिए प्रधानमंत्री रह गई थी। बाकी कहा जाता है कि सारा काम संजय गांधी करते थे। ऐसे में संजय गांधी ने उस वक्त तक अपने अलग अलग राज्यों में अपने गुट का मुख्यमंत्री बैठाने की भी शुरुआत कर दी थी। जो हरियाणा में देवीलाल का उदाहरण सामने लिया जाता है कि उनको वहां से केंद्र में बुला लिया गया, फिर उनकी जगह पर डमी मुख्यमंत्री बैठा दिया गया, ये कहते हुए कि सारा काम देवीलाल ही देखेंगे। बहरहाल उस समय जगजीवन राम कैंप के होने के नाते ये कहा गया कि आप Hemvati Nandan Bahuguna को उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दीजिए, इससे वो इंदिरा के करीबी हो जाएंगे। हुआ भी ऐसा ही, इनको या वहां से भेज करके और यहाँ उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया गया। 8 नवंबर 1973 को Bahuguna ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इसके बाद वो 1974 तक मुख्यमंत्री रहे। फिर उसके बाद उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव हुए। इस विधानसभा चुनाव में Hemvati Nandan Bahuguna ने Congress Party को 215 सीटें दिलवाई, यानी पूर्ण बहुमत, पूर्ण बहुमत अधमरी हो चुकी Congress Party को इन्होंने एक नया जीवन दिया। इसके बाद यह तय था कि उनको मुख्यमंत्री दोबारा बनना है, इन्होंने फिर से मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। साथ ही जब ये दोबारा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने तो उस समय ये एक स्थापित नेता भी बन गए। इस बीच संजय गांधी की जो सक्रियता थी वो लगातार बढ़ती जा रही थी, साथ ही साथ महत्वाकांक्षाएं भी बढ़ती जा रही थी। अब वो Bahuguna से भी वही एक्सपेक्ट करने लगे थे जो दूसरे जो उनके गुट के मुख्यमंत्री थे वो करते थे। बहरहाल उसी समय जब ये सारी चीजें हो रही थी, Bahuguna का एक पोस्टर मां और बेटे दोनों के आंखों की किरकिरी बन गया, उसने पूरा बवाल मचा करके रख दिया। दरअसल 1974 में Congress Party को जो जीत मिली उसको लोगों को धन्यवाद करने के लिए Bahuguna ने एक पोस्टर लगवाया। उस पोस्टर में Indira gandhi और संजय गांधी दोनों की फोटो गायब थी। उस पोस्टर में उन दोनों की फोटो नहीं थी और यही बात, यही पोस्टर इन दोनों के आंखों की किरकिरी बना, जिसके बाद तुरंत ही यशपाल कपूर को Hemvati Nandan Bahuguna की निगरानी के काम पर लगा दिया गया। वो इनके कई इनकी खबरें जो है वो संजय गांधी और Indira gandhi को देने लगे, जिसमें तमाम सारे किस्से हैं जो इन्होंने किए। फिर एक बार इनसे खींच करके Hemvati Nandan Bahuguna ने इनका बोरिया बिस्तर मुख्यमंत्री आवास के बाहर भिगवा दिया था। ऐसे कई किस्से चलते रहे। इसके अलावा जब इमरजेंसी का विरोध कर रहे जयप्रकाश नारायण को इन्होंने रेड कारपेट दे दिया, जिसको लेकर के उन्होंने यहाँ पर कोई विरोध ही नहीं किया। इससे भी Indira gandhi नाराज हो गई। ये तमाम जो नाराजगी थी वो इकट्ठा होती गई। फिर उसके बाद आखिरकार Indira gandhi ने इनको इस्तीफा देने के लिए कह दिया, जिसके चलते 29 नवंबर 1975 को इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद संजय गांधी के पसंदीदा रहे एनडी तिवारी को उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया गया। ये जो प्रदेश के सारे नेता उस समय के जितने भी कांग्रेस के बड़े नेता थे वो सभी इसके विरोध में थे, सभी कोई भी ऐसा नहीं चाहता था, पर संजय गांधी के आगे किसी की एक भी नहीं चली और कोई भी उनकी खिलाफत नहीं कर पाया। इसके बाद Bahuguna और इंदिरा के बीच में दूरियां बढ़ती गईं, लंबी दूरी हो गई। फिर देश में इमरजेंसी लगी। इमरजेंसी के बाद देश में जब चुनाव हुए तो उस समय Bahuguna फिर अपनी party, अपनी नई party बना चुके थे।
जो कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी उन्होंने पार्टी बनाई, उस पर वो चुनाव लड़ाने के बाद 28 सीटें उसके हिस्से में आई। जनता दल में फिर इनका चुनाव के बाद जनता दल में विलय हुआ। चौधरी चरण सिंह की जब सरकार बनी तो उसमें बहुगुणा वित्त वित्त मंत्री बने थे। फिर ये सरकार चली 1980 में जब लोकसभा के चुनाव हुए तो उस समय Indira gandhi ने एक बड़ा दांव खेला। Indira gandhi ने Hemvati Nandan Bahuguna को Congress Party में वापस बुलाया, वापस बुला करके उनको पार्टी का प्रमुख महासचिव बना दिया। Hemvati Nandan Bahuguna ने खूब मेहनत की, जम करके चुनाव चुनाव प्रचार किए, चुनाव मैनेजमेंट में लगे रहे और पार्टी को सफलता भी दिलाई। Indira gandhi की 80 में केंद्र में फिर कांग्रेस सरकार की वापसी हुई, Indira gandhi प्रधानमंत्री। Indira gandhi ने Hemvati Nandan Bahuguna से केवल और केवल बदला लेने के लिए उनको मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी। इससे अपमानित, इस अपमान को लेकर के Hemvati Nandan Bahuguna ने अगले छह महीने के अंदर ही कांग्रेस छोड़ दी। साथ ही साथ उन्होंने जो उनकी लोकसभा सीट थी जो वहाँ से भी उन्होंने इस्तीफा दे दिया। फिर साल उन्नीस सौ बयासी में ही उपचुनाव में वो प्रयागराज की सीट से दोबारा से सांसद चुन लिए गए। इसके बाद साल उन्नीस सौ चौरासी में लोकसभा के चुनाव आए, चुनाव आए। उस समय एक बार फिर राजीव गांधी ने इनके इनसे बड़ा दांव खेला। इनके सामने राजीव गांधी ने प्रयागराज की सीट पर अमिताभ बच्चन को चुनावी मैदान में उतारा। बड़े कद के नेता होने के बाद भी Hemvati Nandan Bahuguna ये चुनाव हार गए। एक लाख सत्तासी हजार वोटों के भारी अंतर से बहुगुणा ये चुनाव हारे थे। इस हार से बहुगुणा इतने दुखी हुए कि वो लगभग टूट से गए। इसके बाद उन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया। 17 मार्च उन्नीस सौ नवासी को उनका निधन हो गया। Hemvati Nandan Bahuguna की जो राजनीतिक विरासत है उन, उसको उनकी अगली पीढ़ी ने आगे बढ़ाया। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में इतिहास की प्रोफेसर रही उनकी बेटी Rita bahuguna joshi. Samajwadi Party से उन्नीस सौ पंचानवे से 2000 तक प्रयागराज की मेयर रही। उसके बाद फिर वो महिला आयोग की सदस्य, महिला आयोग की अध्यक्ष हुई। फिर बाद में वो Congress Party में आ गई। साल 2000 से साल 2012 तक वो Congress Party के उत्तर प्रदेश की अध्यक्ष रहीं। साल 2012 में Congress Party के ही टिकट पर वो लखनऊ की कैंट विधानसभा सीट से विधायक चुनी गई। फिर तमाम अलग-अलग जिम्मेदारियां उन्होंने Congress Party में निर्वाहित की। ये माना जाता है कि उनके समय में संगठन में कांग्रेस उत्तर प्रदेश में खूब काम हुआ था। हालांकि उनके ऊपर भी कई आरोप भी लगे। Congress Party के तरफ, Congress Party के तमाम कार्यकर्ताओं ने आरोप भी लगाए और ये राजनीति में जो सामान्य चीजें हैं वो सारी चीजें होती रहीं। साल 2014 के लोकसभा में कांग्रेस ने उनको लखनऊ की लोकसभा सीट से उम्मीदवार बनाया। उन्होंने यहाँ से लोकसभा के लिए भी अपना भाग्य आजमाया, पर Rajnath singh के से उनको हार का सामना करना पड़ा। फिर 2017 के विधानसभा चुनाव से पहले Rita bahuguna joshi Bhartiy Janta Party में आ चुकी थी। वो Bhartiy Janta Party के टिकट पर उसी Lucknow cantt की विधानसभा सीट से फिर से विधायक चुनी गई और जब उत्तर प्रदेश में Bhartiy Janta Party की सरकार बनी, yogi aditynath मुख्यमंत्री बने, तो Rita bahuguna joshi उत्तर प्रदेश में कैबिनेट मंत्री बनाई गई। साल 2019 में जब लोकसभा का चुनाव आया तो Rita bahuguna joshi को पार्टी ने प्रयागराज से लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए बोला। वो वहां से चुनाव लड़ी और वर्तमान समय में वहां से सांसद हैं। अब आ, साथ ही जो इनके भाई थे Rita bahuguna joshi के, Vijay Bahuguna, यानी Hemvati Nandan Bahuguna के बेटे Vijay Bahuguna भी वर्तमान समय में राजनीति में सक्रिय हैं। उत्तराखंड में Bhartiy Janta Party में हैं वो। राजनीति में आने से पहले वो इलाहाबाद और महाराष्ट्र हाईकोर्ट के जज रहे। साल 2004 और 2009 में वो कांग्रेस के टिकट पर सांसद चुने गए। फिर 2012 में जब उत्तराखंड में कांग्रेस के सरकार की वापसी हुई तो कांग्रेस ने उनको उत्तराखंड का मुख्यमंत्री बनाया। हालांकि विवादों के चलते फिर उनको अपना मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा, जिसके बाद हरीश रावत मुख्यमंत्री बने उत्तराखंड के। अब जब उत्तर प्रदेश में इस समय चुनाव का दौर है, उत्तर प्रदेश सहित पांच राज्यों में चुनाव का दौर चल रहा है, तमाम जो राजनीतिक घटनाएं हो रही हैं वो तेजी से घट रही हैं। वह हालिया घटना जो है अब इनके तीसरी पीढ़ी जो है वो राजनीति में लॉन्चिंग के लिए बिल्कुल तैयार है। Rita bahuguna joshi के बेटे Mayank Joshi अब Bhartiy Janta Party में टिकट के दावेदार हैं। बीते मंगलवार को खुद Rita bahuguna joshi ने Bhartiy Janta Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष J.P. Naddha को इस संबंध में चिट्ठी लिखी। उन्होंने अपने बेटे Mayank Joshi के लिए Lucknow cantt विधानसभा सीट से टिकट की मांग की। इतना ही नहीं, Rita bahuguna joshi ने इसके लिए अपने सांसदीय पद से इस्तीफा देने का भी ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी, चूंकि Bhartiy Janta Party ये कहती है कि एक परिवार से एक ही व्यक्ति को टिकट देगा, ऐसी उनकी पॉलिसी है, तो उस पर भी उसका भी समर्थन करते हुए Rita bahuguna joshi ने यह ऐलान कर दिया कि अगर उनके बेटे को Lucknow cantt की विधानसभा सीट से Bhartiy Janta Party टिकट देती है तो अपना सांसदीय पद भी छोड़ने के लिए तैयार है। ऐसे में अब एक ही सवाल उठने लगा कि Bhartiy Janta Party क्या निर्णय लेती है, पर उसी के सापेक्ष एक दूसरा सवाल भी उठ रहा है कि क्या Rita bahuguna joshi के बेटे Mayank Joshi को टिकट केवल इसलिए नहीं मिल सकता है कि वो उत्तराखंड से संबंध रखती हैं, जहां से मुख्यमंत्री yogi aditynath आते हैं। क्या जो Bhartiy Janta Party की जो हाई कमान है, जो राष्ट्रीय राजनीति में सक्रिय लोग हैं, क्या उन्हें यह डर है कि इससे yogi aditynath की मजबूती और बढ़ेगी? केवल इसी पैमाने पर टिकट नहीं मिल सकता है, क्योंकि वहीं Bhartiy Janta Party में रहते हुए रक्षा मंत्री Rajnath singh के बेटे Pankaj singh नोएडा से विधायक हैं, फिर से पार्टी उनके उनकी सीट के लिए उनको उम्मीदवार बना चुकी है। नीरज सिंह जो Rajnath singh के दूसरे बेटे हैं, उनके लिए भी टिकट की मांग लगातार चल रही है। इसके अलावा पार्टी के तमाम बड़े नेता हैं, राजनाथ कलराज मिश्र जो वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल हैं, वो अपने बेटे के टिकट की मांग कर रहे हैं। तमाम अलग अलग नेता जो है वो अपने परिवारीजनों और अपने भाई और बेटे बंधुओं के लिए टिकट की मांग में अड़े हुए हैं। ऐसे में देखना होगा कि Bhartiy Janta Party जो हमेशा से Parivarvad के लिए दूसरी पार्टियों पर निशाना साधती रही है, वो क्या कदम उठाती है।
इतना ही नहीं, Parivarvad का ये फॉर्मूला कैसे तय होता है कि किन लोगों पर लागू होता है, ये सारे सवाल लोगों के बीच में आज की तारीख में तैरते हुए से दिखाई दे रहे हैं। अब Bhartiy Janta Party का इस पर क्या निर्णय होगा? ये सीट इस समय Lucknow cantt की जो विधानसभा सीट है वो एक बार फिर इसलिए भी जबरदस्त रूप से चर्चा में आ गई है क्योंकि आ, कल मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा यादव ने Bhartiy Janta Party की सदस्यता ले ली है और वो भी Lucknow cantt के विधानसभा सीट से 2012 में चुनाव 2017 के विधानसभा में Samajwadi Party के टिकट पर चुनाव लड़ चुकी हैं। Rita bahuguna joshi से उनको हार का सामना करना पड़ा था, उसके बाद भी वो क्षेत्र में सक्रिय थी और अब उसी सीट से टिकट की दावेदारी करते हुए ये ये भी खबरें हैं और ये भी कहा जा रहा है कि वो टिकट वहां से उनका पहले ही नेताओं से बात करके पक्का करके तब उन्होंने Bhartiy Janta Party ज्वाइन की है। ऐसे में अब देखना होगा कि Mayank Joshi के लिए पार्टी क्या सोचती है, अपर्णा यादव को वहां से टिकट मिलता है कि नहीं मिलता है। इन सारे सवालों का जवाब चंद दिनों में सामने आ जाएगा। बहरहाल ऐसे सियासी किस्सों के लिए आप हम लोग के हमारे साथ बने रहिए। यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए। धन्यवाद।